दोस्तों आज के हमारे इस video का टॉपिक है what is circuit breaker, मतलब Circuit Breaker क्या होता है। दोस्तों यह क्वेश्चन आपसे इंटरव्यू के अंदर काफी ज्यादा पूछा जा सकता है। इसके अलावा दोस्तों Circuit Breaker से रिलेटेड ही मैंने दो क्वेश्चन और लिखे हैं। पहला क्वेश्चन तो हमारा what is circuit breaker हो गया। इसके बाद हमारा दूसरा क्वेश्चन जो होगा वो है circuit breaker working principal, मतलब Circuit Breaker हमारा काम कैसे करता है। इसके बाद में हमारा तीसरा जो क्वेश्चन हम देखेंगे वो देखेंगे ऑन लोड डिवाइस और off load device में क्या अंतर होता है। दोस्तों इन तीनों क्वेश्चन के आंसर काफी छोटे छोटे से है जो कि आपको इंटरव्यू के अंदर बताने हैं, तो इन तीनों क्वेश्चन को ही इसी video के अंदर हम कवर कर लेंगे। तो दोस्तों पहले हम इस सवाल के जवाब को समझ लेते हैं, फिर बाद में इंटरव्यू के अंदर हमको क्या लाइन बोलनी है वो हम जान लेंगे। पहला क्वेश्चन है Circuit Breaker क्या होता है। दोस्तों Circuit Breaker का नाम सुनकर आप कंफ्यूज मत होइएगा। Circuit Breaker का काम काफी सिंपल सा है। हमारे जो भी इलेक्ट्रिकल के उपकरण है, जैसे हमारी ये मोटर है, बल्ब है, कोई सा भी इलेक्ट्रिकल का उपकरण है, कोई भी सर्किट है हमारे इलेक्ट्रिकल का, उसको हमको सुरक्षा देना हमारा Circuit Breaker करता है। अब दोस्तों जैसे ये हमारा स्विच है, ये स्विच को हम किस लिए उपयोग में लेते हैं, ऑन ऑफ करने के लिए बल्ब को। पर ये जो स्विच है, ये स्विच हमको कोई भी सुरक्षा नहीं देता है, ठीक है। पर हमारा कभी कोई फॉल्ट होता है तो उस समय हमको कौन सुरक्षा देती है, हमारी ये MCB देती है। इसके अलावा दोस्तों अगर हम इंडस्ट्री के अंदर काम करते हैं तो वहाँ पे हमने देखा है MCCB लगी रहती है। MCCB के ऊपर भी और डिवाइस आते हैं, जैसे ACB आती है, फिर बाद में VCB भी आती है, यानी ऐसे Circuit Breaker कई टाइप के होते हैं, ठीक है। तो ये Circuit Breaker के टाइप्स के ऊपर तो हम अलग video के अंदर बात करेंगे। तो दोस्तों जिसके भी लास्ट में CB आ रहा है, ये आपको दिख रहा है MCCB, इसके अलावा MCB अभी मैंने आपको दिखाई, ये MCB है, इसके लास्ट में भी CB आ रहा है, तो इसका मतलब भी है Circuit Breaker. तो दोस्तों इन सभी का क्या काम है, इन सभी का काम हमारे इलेक्ट्रिकल के उपकरण को सुरक्षा देना है। मतलब इन्हीं डिवाइस की जिम्मेदारी होती है कि हमारे इलेक्ट्रिकल के उपकरण है वो खराब ना हो। और दोस्तों अगर हमसे इंटरव्यू के अंदर इसके बारे में पूछा जाता है तो हमको क्या जवाब देना है वो देख लेते हैं। तो दोस्तों इंटरव्यू के अंदर हमको क्या लाइन बोलनी है वो लाइन मैंने यहाँ लिख दी है। अगर आप इस लाइन को बोलोगे आपका इंप्रेशन काफी अच्छा बनेगा। तो दोस्तों पहले इस लाइन को समझ लेते हैं, फिर इसके बाद में हम सेकंड नंबर और थर्ड नंबर क्वेश्चन के ऊपर चलेंगे। तो दोस्तों अगर आपसे इंग्लिश में क्वेश्चन करा जाता है कि what is circuit breaker, तो आपको यह जवाब देना है circuit breaker is a automatically operated electrical switch device. मतलब कि हमारा जो Circuit Breaker होता है वो ऑटोमेटिकली ऑपरेट होता है, यानी उसको ऑपरेट नहीं करना पड़ता, ऑटोमेटिकली स्विच करता है। तो ये ऑटोमेटिक कब ऑपरेट होता है, मतलब कब काम करता है, वो लाइन यहाँ लिखी हुई है, it's protect over electrical circuit and machine through any electrical fault. मतलब कि हमारा कोई भी इलेक्ट्रिकल का फॉल्ट होता है तो यह उस समय हमारे सर्किट और हमारी मशीन, मतलब हमारे जो भी उपकरण है उनको हमारे सुरक्षा देता है खुद ऑटोमेटिकली ऑपरेट होकर। और अगर हमको hindi में जवाब देना है तो हमको भी यही लाइन बोलनी है कि हमारा Circuit Breaker होता है वो ऑटोमेटिकली ऑपरेट डिवाइस होता है, मतलब ऑटोमेटिक काम करता है। और यह क्या काम करता है कि जब कभी हमारे सर्किट के अंदर फॉल्टी करंट आता है, मतलब एक करंट तो वो है जो हमारे सर्किट के अंदर जाना चाहिए जिससे हमारी मशीनें चल रही है, पर एक और करंट है फॉल्टी करंट, ये तब आता है जब, जब हमारे सिस्टम में कोई खराबी आती है। तो जब भी हमारे सर्किट के अंदर कोई फॉल्टी करंट आता है उस समय Circuit Breaker उस करंट को हमारे उपकरण तक नहीं जाने देता है और वह खुद ट्रिप होके हमारे उपकरण को सुरक्षा देता है। दोस्तों अभी सेकंड क्वेश्चन को थर्ड क्वेश्चन को एक एक मिनट के अंदर समझ लेते हैं। तो सेकंड क्वेश्चन है Circuit Breaker working principle. दोस्तों क्या होता है ना, हमसे क्वेश्चन कर दिया जाता है Circuit Breaker working principle, तो हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि हम क्या बोले। तो दोस्तों इस समय हमको बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है। इस समय आपको सिंपल सा आंसर ये देना है कि हमारा Circuit Breaker कैसे काम करता है। तो हमारे Circuit Breaker के अंदर दो कॉन्टैक्ट होते हैं, एक होता है हमारा मूविंग कॉन्टैक्ट और एक होता है हमारा फिक्स कॉन्टैक्ट। दोस्तों मूविंग कॉन्टैक्ट और फिक्स कॉन्टैक्ट क्या है, मूविंग कॉन्टैक्ट का मतलब ये हिलता डुलता है, ठीक है, हिलता डुलता मतलब मूविंग कॉन्टैक्ट, और फिक्स कॉन्टैक्ट मतलब वो फिक्स है, बिल्कुल भी हिलेगा भी नहीं। तो हमारा जो ये मूविंग कॉन्टैक्ट होता है ये हमारे इस फिक्स कॉन्टैक्ट से भिड़ा हुआ होता है। तो हमारी सप्लाई इधर जुड़ी हुई है और हमारी इधर से निकल रही है, वो हमारी कंटिन्यू जा रही है अभी। तो जब भी हमारा कोई फॉल्टी करंट आता है तो हमारा जो ये मूविंग कॉन्टैक्ट होता है ये मूविंग कॉन्टैक्ट मूव कर जाता है और जो फिक्स कॉन्टैक्ट से जुड़ा हुआ है ये जुड़ा हुआ हट जाता है और हमारी जो सप्लाई इधर से इधर जा रही थी वो जाना रुक जाती है और हमारा जो उपकरण है उस उपकरण को सुरक्षा मिल जाती है। दोस्तों इस सेकंड क्वेश्चन से आपको बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है। आपको जो मैंने लाइन बताई है वही बोलनी है कि इसके अंदर दो कॉन्टैक्ट होते हैं, एक मूविंग और एक फिक्स है। और जब भी कोई फॉल्टी कंडीशन होती है तो हमारा जो मूविंग कॉन्टैक्ट होता है वो मूविंग कॉन्टैक्ट मूव कर जाता है और हमारे सिस्टम को सुरक्षा देता है। और दोस्तों इस क्वेश्चन से घबराना इसलिए नहीं है क्योंकि इन्होंने किसी भी एक पर्टिकुलर Circuit Breaker का नाम लेके हमसे नहीं पूछा है। ऐसे नहीं पूछा कि MCB का working principal बताइए या ACB का working principal या VCB का working principal बताइए। इन्होंने किसी एक का नाम नहीं बताया, इन्होंने सिर्फ एक बेसिक सा क्वेश्चन कराया, तो हमको भी एक सिंपल सा आंसर देना है। इसके बाद में दोस्तों थर्ड क्वेश्चन है, ऑन लोड डिवाइस और ऑफ लोड डिवाइस, इन दोनों में क्या अंतर होता है। तो दोस्तों इस सवाल का भी जवाब काफ़ी सिंपल सा है, तो हम इसको भी एक मिनट के अंदर समझ लेंगे। वैसे दोस्तों इस क्वेश्चन को आपसे घुमा के भी पूछा जा सकता है, इसमें यह भी पूछा जा सकता है कि Circuit Breaker और आइसोलेटर इन दोनों में क्या फर्क होता है। ये भी क्वेश्चन यही है, ऑन लोड डिवाइस और ऑफ लोड डिवाइस में क्या अंतर होता है, इसके अलावा Circuit Breaker और आइसोलेटर में क्या फर्क होता है। दोस्तों हमारा जो आइसोलेटर होता है इसको हम ऑफ लोड डिवाइस भी बोल सकते हैं। तो दोस्तों जैसे समझ लीजिए ये हमारे सामने एक MCB है, मतलब हमारे पास में एक Circuit Breaker है, या फिर इसको बोल सकते हैं कि हमारे पास में एक ऑन लोड डिवाइस है, और एक ही हमारे सामने है एक आइसोलेटर, या फिर आप इसको ये बोल सकते हो कि ये हमारे सामने एक ऑफ लोड डिवाइस। तो दोस्तों इन दोनों में क्या अंतर है, काफी सिंपल सा अंतर है दोस्तों। जैसे मैंने इसके अंदर एक इधर फेस दे रखा है और एक इधर न्यूट्रल दे रखा है, और इधर मैंने एक मोटर को चला रखी है, ठीक है, ये मेरी मोटर कनेक्ट है। इसमें भी दोस्तों मैंने सेम कर रखा है, मैंने इधर एक मोटर कनेक्ट कर रखी है और इधर से मैंने इसको फेस और न्यूट्रल दे रखा है, ठीक है। अभी दोस्तों ये मेरी मोटर जो है कंटिन्यू रन हो रही है, मोटर कंटिन्यू चल रही है। तो दोस्तों इस समय क्या होगा, मैं MCB से मेरी सप्लाई को बंद कर सकता हूं, पर मेरा जो आइसोलेटर है इस आइसोलेटर से मैं सप्लाई को बंद नहीं कर सकता। मतलब सिंपल सा है दोस्तों कि आइसोलेटर हमारा ऑफ लोड डिवाइस होता है, इससे हम उस समय स्विचिंग नहीं करा सकते जब हमारा लोड कंटिन्यू चल रहा है। तो अभी जैसे मैंने आपको एग्जांपल बताया था, इसके अंदर हमारी मोटर कंटिन्यू रन हो रही थी। तो अगर ऐसे रनिंग कंडीशन में मैं आइसोलेटर से स्विचिंग कराऊंगा, स्विचिंग का मतलब मैं आइसोलेटर से ऑन ऑफ करूंगा, तो हमारा जो आइसोलेटर है वो आइसोलेटर उसी समय खराब हो जाएगा। दोस्तों अगर आपको ऑन लोड और ऑफ लोड डिवाइस में फिर भी कोई क्वेश्चन है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा, मैं इसके ऊपर एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा जिससे आपको काफ़ी ज़्यादा मदद मिल जाएगी। अभी के लिए हमको सिर्फ इतना सा समझना है, इस ऑन लोड डिवाइस का उपयोग करके हम कभी भी हमारे सिस्टम को बंद चालू कर सकते हैं, पर जो हमारा जो ऑफ लोड डिवाइस होता है इससे हमारे सिस्टम को बंद करने से पहले हमको हमारी जो उपकरण है उस उपकरण को बंद करने पड़ते हैं, वरना हमारा जो ऑफ लोड डिवाइस है वो ख़राब हो जाएगा। दोस्तों अगर आपको मैं एक ऑफ लोड डिवाइस का एग्जाम्पल बताऊँ तो हमारी इंडस्ट्री के अंदर जो जियो लगे होते हैं वो जियो हमारे ऑफ लोड डिवाइस होते हैं। तो दोस्तों उम्मीद है कि इस वीडियो के माध्यम से आपको कुछ बेहतर जानकारी मिली होगी।
दोस्तों अगर आप कहीं पे इलेक्ट्रिकल या फिर मैकेनिकल फील्ड के अंदर पढ़ाई या फिर जॉब कर रहे हैं तो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण सूचना है कि हमने एक वेबसाइट स्टार्ट करी जिसका नाम है W W W dot engineering Dost dot com. दोस्तों इस वेबसाइट पे आपको काफ़ी अच्छे हिंदी में इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल से जुड़े आर्टिकल मिलेंगे। और दोस्तों आपको यहाँ पे जो भी आर्टिकल मिलेंगे वो इतने आसान शब्दों में होंगे कि यहाँ पे कोई आठवीं दसवीं क्लास के लड़के भी जाके इनको पढ़ते हैं तो वो भी अच्छे से इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल समझ जाएंगे। तो दोस्तों एक बार आप हमारी वेबसाइट से जरूर जुड़िए। इसके लिए आप गूगल पे सर्च मार सकते हो इंजीनियरिंग दोस्त डॉट कॉम। और दोस्तों आपको वेबसाइट कैसी लगी प्लीज़ वहाँ पे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। दोस्तों आपको यह video कैसा लगा इस video को लाइक करके जरूर बताएं। अगर आपका कोई भी सवाल इस video के प्रति फिर इलेक्ट्रिकल से जुड़ा है तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। इलेक्ट्रिकल के वीडियो अगर आप हिंदी में देखना पसंद करते हैं आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।